जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम रोहित डागर और हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब इन्फो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आपको पता है कि Jat Regiment Centre में भर्ती आ चुकी है, पाँच अक्टूबर को ये भर्ती होने वाली है। तो सेंटर की तरफ से यहाँ पे लॉन्च किया गया भाई कि कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं भाई, ठीक है। और एक जो मेन सबसे मुद्दा है कि बहुत सारे बंदे कमेंट कर रहे हैं Instagram पे भी और यहाँ पे भी और मैसेज भी कर रहे हैं कि भाई हमें ये बताइए कि Corona_report लेके जानी है, अगर जानी है तो भाई वो Corona_report कितनी ओल्ड होनी चाहिए, मतलब कितनी पुरानी होनी चाहिए। तो पूरे वीडियो में आपको बताऊंगा, एंड तक आपको ये वीडियो देख लेनी है, आपके सभी डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। अगर आप Jat Regiment Centre में भर्ती देखने जा रहे हो या किसी और सेंटर में, तो भाई दोनों के सेम से ही डॉक्यूमेंट्स रहेंगे, तो आपको सभी को ये वीडियो ज़रूर चेकआउट कर लेनी है। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया तो भाई लोग चैनल को Subscribe कर लेना। Instagram पे आपको मेरी नई वीडियो मिल जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अगर आप Instagram पे मेरे को फॉलो किए हुए तो आप वहाँ से भी इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। सबसे पहले आपको देख दिखा दूं कि यहाँ पे मैंने जो चार्ट पहले ही अपलोड किया हुआ है। अगर आप Instagram पे रहते हो तो भाई आपको टाइम से पहले अपडेट मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो जाट रेजिमेंट में भर्ती के लिए ज़रूरी कागजात। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे बता दूँ, पहला जो नंबर है रिलेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए भाई, ठीक है। दूसरा भाई आपके पास जो भी आप जिस बेस पे भी आप भर्ती देख रहे हो, क्लर्क की या आप ट्रेडमैन की या जीडी की, उस हिसाब से आपको अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। जो भी आपकी एजुकेशन है, मतलब टेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास जो भी है भाई, ठीक है। नेक्स्ट तीसरे में बात कर लें मूल निवास प्रमाण पत्र, जैसे भाई डोमिसाइल या रेजिडेंस भी बोलते हैं भाई, ठीक है। और उसमें भाई आपके डीएम एसडीएम तहसीलदार द्वारा जारी किया हो, हुआ होना चाहिए भाई, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें जाति प्रमाण पत्र, तो भाई यहाँ पे मैं आपको बता दूं डीएम एसडीएम तहसीलदार द्वारा आपका जाति प्रमाण पत्र बना होना चाहिए भाई, ठीक है। तो आप बहुत सारे बंदे बोल रहे हैं कि भाई जनरल का नहीं बनता, बट आपको बना लेना भाई, ठीक है, बन जाएगा, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है भाई, ठीक है। उनको बोलना है कि आपको भर्ती के लिए, आर्मी की भर्ती के लिए जा रहे हैं तो हमें बना बनवाना बहुत ज़रूरी है। नीचे यहाँ पे पाँचवें लाइन में अगर देखोगे तो यहाँ पे बोल रहा है अनविवाहित, मतलब अविवाहित मतलब अनमैरिड होना चाहिए भाई आपके पास सर्टिफिकेट, और सर्टिफिकेट आपके पास अनमैरिड का। नीचे बात कर लें यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र होना चाहिए भाई, ठीक है, सरपंच या प्रधान द्वारा भाई, ठीक है। और जो अनविवाहित वाला आपका अनमेरिड वाला वो भी सरपंच या प्रधान द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लें यहाँ पे सातवें नंबर पे, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो पुलिस वेरिफिकेशन होनी चाहिए, एसपी और डीएम द्वारा जारी किया गया हुआ। आठवें नंबर पर आप देखोगे तो यहाँ पे परिवार वितरण प्रमाण पत्र है, मतलब जो आपकी फैमिली फ़ोटो बनते हैं वो होना चाहिए, उसके साथ आपकी ग्रुप फ़ोटो होनी चाहिए पूरी फैमिली के साथ, और उनके सिग्नेचर भी होने बहुत ज़रूरी है भाई, ठीक है। यहाँ पे आपको बता दिया। नेक्स्ट यहाँ पे पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होने चाहिए बिल्कुल सेम एक जैसे होने चाहिए। और जो बैकग्राउंड है वो भाई आप ब्लैक सॉरी नीला और रेड करवा सकते हो भाई, ठीक है। ये बस दो आपको रंग कराने हैं भाई, ठीक है, नीला और आपका रेड मतलब लाल। नीचे यहाँ पर आधार कार्ड, पैन कार्ड होना चाहिए और आपके पास किसी भी बैंक की पासबुक होनी चाहिए। कोई भी किसी भी तरह की आपको मिस्टेक है आपके डॉक्यूमेंट्स में तो उसका आपके पास एफिडेविट भी होना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पे नोट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लिखा है पाँचवें, छठे, सातवें और आठवें में आपको करना क्या है। इसमें सभी में बताया भाई, जो भी ये पाँच, छः, सात, आठ में जो भी ये पॉइंट लिखे हुए हैं, इनमें क्या है कि आपका छः महीने के अंदर जारी किए हुए होना चाहिए। मतलब इसके जो तिथि है भाई, भर्ती की जो तिथि है उससे छः महीने अंदर होनी चाहिए भाई, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप एक साल पुराना क्या कहते हैं अनमेरिड का लिया है और चरित्र प्रमाण पत्र जो आपका ठीक है करेक्टर सर्टिफिकेट होता है वो आप एक साल पुराना ले आए या अनमेरिड एक साल पुराना ले आए तो वो भाई नहीं चलेगा। तो वीडियो में बस इतना ही। और आपको बता दूँ मेन जो Corona_report है भाई वो आपको लेके जानी है या नहीं, तो मैं आपको बता दूँ फ़िलहाल तो भाई इस नोटिफिकेशन में कोरोना के सिस्टम नहीं लिखा है, बट मैं आपको बता दूँ आप भर्ती से पहले कम से कम एक हफ़्ते पहले, आप एक हफ़्ते या चार से पाँच दिन पहले आप कोरोना टेस्ट करा लेना और उस, उस रिपोर्ट को ज़रूर लेके जाना, क्योंकि भाई बाई चांस अगर मांगने मांगते हैं भाई तो आपको भर्ती देखने देंगे, और बाई चांस नहीं मांगते भाई तो कोई दिक्कत नहीं भाई, ठीक है। कोरोना टेस्ट ज़्यादा कुछ सौ, दो सौ या तीन सौ का हो जाएगा भाई, ठीक है। तो आप करा लेना और भर्ती से चार या पाँच दिन पहले ही कराना भाई, ठीक है। और कम लेट हो जाए भाई उससे पहले भी करा लेना, मतलब दो या तीन दिन पहले भी, ठीक है। जितनी कम डेट रहेगी भाई कोरोना की रिपोर्ट की भर्ती से तो वो जल्दी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई, ठीक है। ऐसा नहीं कि अभी करा लो Corona_report और फिर लेके जाओ तो भाई वो नहीं मान्य रहेगी, क्योंकि उस बीच आपके किन किन से मिलते हो किन किन से नहीं मिलते हो कोई पता नहीं भाई, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, ज़्यादा बकचोदी नहीं करेंगे भाई। चैनल को Subscribe कर लेना और Instagram को फॉलो कर लेना। Thanks for watching, bye bye.